Hello friends, Raj AC tech में आप सभी का स्वागत है। और आज हम लोग बात करेंगे कि एसी में जो है क्या होता है, कभी-कभी जो है ice jamna स्टार्ट हो जाता है एवोपरेटर में। इंडोर का जो एवोपरेटर होता है, window AC split AC में जो है वो ice आना जो है वो चालू हो जाता है, ठीक है। तो ice आने से क्या होता है प्रॉब्लम के ठंडा जो है वो सही से नहीं हो पाता है, ठीक है। वो हम लोग जो है इंडोर में देखने को मिलता है, इसमें जो है प्रॉब्लम होता है। तो इस प्रॉब्लम को हम लोग कैसे शॉर्ट आउट करेंगे और कैसे समझेंगे, इसमें क्या-क्या चेक करना होता है, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि तमाम आने वाली वीडियो आज आप तक जो है वो पहुंच सके, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। आज का जो हम लोग का टॉपिक है वो एसी में जो है ये है कि ac me ice q ata hai, ठीक है। अगर आता है तो उसे कैसे शॉर्ट आउट करेंगे। तो जो फर्स्ट स्टेप जो है वो जो पहला रीज़न है, आपको चेक करना है कि इंडोर का जो फ़िल्टर है वो गंदा है या नहीं है, वो आपको चेक करना है, ठीक है। अगर फ़िल्टर जो है वो डस्टी रहेगा तो भी ice आएगा, ठीक है। और ये जो है दूसरा प्रॉब्लम, हम लोग चलेंगे दूसरा प्रॉब्लम है। तो दूसरा प्रॉब्लम यही है कि इंडोर का जो है ब्लोअर मोटर जो है वो स्लो हो जाता है, ठीक है। इंडोर का जो ब्लोअर मोटर है वो स्लो चलता है, जिस कारण वो अच्छे तरीके से जो रेफ्रिजरेशन जो है साइकिल जो है वो अच्छे तरीके से चलता नहीं है और ice आना स्टार्ट हो जाता है इंडोर के जो है एवोपरेटर के ऊपर, ठीक है। तो इंडोर का जो ब्लोअर मोटर जो है आपको चेक करना है, ठीक है। ब्लोअर मोटर का में क्या होता है कि एक छोटा सा कैपेसिटर लगा हुआ होता है, अगर वो वीक रहता है जिस कारण से ब्लोअर स्लो चलता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर ब्लोअर और किट और कैपेसिटर इस मामले में, में भी अगर आपको डिटेल में वीडियो देखना है तो आप मुझे कमेंट करें, आपके कमेंट के हिसाब से वीडियो अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो ये दूसरा रीज़न हो गया। और तीसरा रीज़न जो है वो एसी गैस चेक कर, करें आप, ठीक है। एसी का जो है गैस चेक करें, अगर ज़्यादा होगा, अगर एसी का जो है गैस ज़्यादा होगा उस कंडीशन में भी क्या है कि ice आना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। ice आएगा इंडोर के ऊपर, ठीक है। और आपको ये भी चेक कर लेनी है कि एसी का जो है वो गैस कम तो नहीं है। अगर एसी में कम भी गैस रहेगा ना तो भी आपका जो है वो ice आएगा, ठीक है ना। और जो पांचवा प्रॉब्लम है वो इंडोर आपको चेक करना है, इंडोर टू आउटडोर में जो है वो पाइप चेक करना है। जो हम लोग पाइपिंग करते हैं ना इंस्टॉलेशन के दौरान जो है वो हम लोग इंडोर टू आउटडोर पाइपिंग करते हैं, तो वो पाइपिंग अगर बीच से पिंच हुआ हुआ रहेगा ना तो भी आपका जो है वो ice आएगा एवोपरेटर में। तो वो आप अच्छे तरीके से चेक करें कि कहीं पे जो है वो पिंच तो नहीं हो गया ना, ठीक है। और फ्रेंड्स छः नंबर में जो है आपको ये चेक करना है कि इंडोर टेम्परेचर सेंसर चेक करना है, ठीक है ना। इंडोर टेम्परेचर सेंसर आपको पता है रूम टेम्परेचर सेंसर और कॉइल टेम्परेचर सेंसर रहता है। अगर वो फॉल्ट रहेगा ना फ्रेंड्स तो क्या होगा कि आपका जो है कंटिन्यू कंप्रेसर लगातार जो है वो चलता रहेगा, चलता रहेगा और फिर वो कट ऑफ नहीं करवाएगा तो क्या होगा, कंप्रेसर कंटिन्यू चलने की वजह से ice jamna स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये भी चेक करना है कि सेंसर सही है या नहीं है, ठीक है। और सातवां प्रॉब्लम ये है, आपको ये चेक करना है कि एवोपरेटर जो है वो एसी का जो कूलिंग कॉइल है वो गंदा नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर गंदा रहेगा तो भी ये प्रॉब्लम होगा, ice आएगा, ठीक है। और आठवां प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि इंडोर का जो ब्लोअर है ना वो भी गंदा नहीं होना चाहिए, ठीक है। वो गंदा अगर रहेगा तो भी आपका ice आएगा। तो ये आपको मतलब सर्विस आपको देख लेना है कि सर्विस नहीं करना है ना इस, इस एसी में। अगर एसी अगर सर्विस नहीं होगा, ये सब भी प्रॉब्लम अगर नहीं देखने को मिलेगा आपको, तो एक प्रॉब्लम जो होगा ना वो ये होगा कि ये नौवा प्रॉब्लम है, ठीक है। तो नौ, नौ प्रॉब्लम में नौ, नौवा में आपको क्या चेक करना है कि आपको देखना है कि इंडोर का जो किट होता है, ठीक है। आपको पता है कि इंडोर में एक किट लगा हुआ तो होता है, ठीक है, आप देख सकते हैं इंडोर में किट लगा हुआ होता है जिसमें जो है एक रिले लगा हुआ होता है जो तीन मिनट के बाद जो है वो आउटपुट देती है आउटडोर को, ठीक है। तो तीन मिनट के बाद आउटडोर जो है वो चलता है। हम लोग रिमोट से एसी को ऑन करते हैं, उसके बाद जो है तीन मिनट के बाद वो रिले आउटपुट देता है जिससे कंप्रेसर आउटडोर जो है वो चलता है, ठीक है। अगर वो रिले ख़राब हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है ना, किट में जो रिले लगा हुआ होता है आउटपुट देने वाला रिले, ठीक है, अगर वो रिले ख़राब हो जाएगा, वो कंटिन्यू जो है वो जैसे ही हम लोग क्या करेंगे कि इंडोर से रिमोट से जो है वो ऑफ़ कर दिए और इधर क्या हो गया कि इंडोर तो ऑफ हो गया लेकिन आउटडोर चल रहा है, सो चल रहा है। क्या होगा ना कि आपका रिले ख़राब होता है तो वो डायरेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो अगर वो रिले आप चेक करें, अगर वो रिले प्रॉब्लम ख़राब रहेगा तो भी ये प्रॉब्लम करेगा, ठीक है। तो ये आप ध्यान में अच्छे से रखें, ठीक है। और आपको ये भी चेक करना है कि किसी किसी आउटडोर में जो है वो कॉन्टैक्टर लगा हुआ होता है, ठीक है ना। अगर कॉन्टैक्टर भी लगा हुआ होगा और वो क्या होता है, अगर कॉन्टैक्टर ख़राब होगा तो वो क्या करेगा कि कॉन्टैक्टर का काम ही है जो फेस को जो है इधर से उधर करना, ठीक है ना। होल्ड रहता है एक तरफ जो है वो फेस होल्ड रहता है, ठीक है। तो कॉन्टैक्टर क्या करता है कि अगर डायरेक्ट हो जाएगा वो भी मतलब एक रिले जिस तरह से काम करता है ना, जैसे रिले डायरेक्ट हो गया तो फिर कंप्रेसर चल रहा है सो चल रहा है, तो उसी हिसाब से जो है आपका कॉन्टैक्टर भी अगर डायरेक्ट हो गया तो आपका कंप्रेसर जो है वो कंटिन्यू चलेगा, जिस कारण जो है वो ice फिर jamna स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये सारे रीज़न है फ्रेंड्स, आप ये जो है चेक करें। उम्मीद करूँगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी फ्रेंड्स प्रेस कर दे ताकि तमाम आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके, ठीक है। और अगर एसी से रिलेटेड कुछ भी आपको पूछना है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, आपके कमेंट के हिसाब से फ्रेंड्स मैं वीडियो अपलोड कर दूँ, कर दूंगा, ठीक है। Thanks for watch my video.